कांग्रेस के वरिष्ठ नेता KAUL SINGH THAKUR ने कांग्रेस की 45 से 50 सीटें जीतने का दावा किया है। KAUL SINGH THAKUR ने कहा कि प्रदेश में इस बार सरकार के खिलाफ रिकॉर्ड मतदान हुआ है। बीजेपी की सरकार में लोग महंगाई, बेरोजगारी से परेशान हैं। प्रदेश की जनता ने बीजेपी की सरकार के खिलाफ बाहर आकर रिकॉर्ड मतदान किया है। बीजेपी इस बार 15 से 20 सीटों पर ही सिमट कर रह जाएगी। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी में लोकतंत्र है, कांग्रेस मुख्यमंत्री घोषित नहीं करती, वह स्वयं नौवीं बार चुनकर आएंगे। पार्टी के अध्यक्ष व मंत्री के पदों पर भी रहे हैं। एक बार के विधायक भी मुख्यमंत्री का दावेदार होता है। कांग्रेस बहुमत में आने के बाद एक प्रक्रिया के तहत मुख्यमंत्री बनाती है। सोनिया गांधी जो भी निर्णय करेंगी वह स्वीकार होगा। अपने बयान को जारी रखते हुए KAUL SINGH THAKUR ने कहा कि बीजेपी में तानाशाही है। उत्तराखंड में हारे हुए को सीएम बनाया गया। प्रदेश में रिकॉर्ड मतदान हुआ है। लोगों ने सरकार के खिलाफ मतदान किया है। पांच साल के कुशासन, महंगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार के खिलाफ इस बार मतदान हुआ है।
ऐसा है, अब की बार जो रिकॉर्ड मतदान हुआ है, पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ करके, ये anti incumbency, anti establishment, anti government जो है, ये मतदान हुआ है। क्योंकि हमने भी कई इलेक्शन लड़े, मैंने आठ इलेक्शन जीते, तो उसमें से इतना रिस्पांस जो अब की बार लोगों से मिला, इतना प्यार, इतना सहयोग, ये आज तक कभी इतना नहीं मिला था। और हम भी पूरे Himachal Pradesh का मैंने पहले दौरा किया था, तो लोगों जोशी तो मैं नहीं हूँ, लेकिन लोगों की नब्ज पे हाथ जरूर रखते हैं। अब के बार लोगों ने मन बनाया है कि कांग्रेस पार्टी को सत्ता में लाना है और Himachal Pradesh में विकास के काम आगे बढ़ाना है। और भारतीय जनता पार्टी के पाँच साल के कुशासन से, इनकी बढ़ती हुई महंगाई से, भ्रष्टाचार से, बिगड़ती हुई कानून व्यवस्था से, महिलाओं पे जो अत्याचार हुए हैं, बलात्कार के केस हिमाचल में बढ़े हैं, खून डाके के केस बढ़े हैं, इससे Himachal Pradesh की जनता बड़ी दुखी थी। और सबसे बड़ी विकास के काम ठप पड़े थे, सिर्फ कुछ क्षेत्रों में ही विकास के काम हो रहे थे, बाकी विकास के काम ठप थे। तो सरकार के खिलाफ, जयराम सरकार के खिलाफ जो है लोगों ने खुल करके मतदान किया है। और मुझे पूरा विश्वास है Himachal Pradesh में पैंतालीस और पचास सीटों के बीच में कांग्रेस पार्टी आएगी और भारतीय जनता पार्टी पंद्रह और बीस सीटों के बीच में सिमट के रह जाएगी। हाँ, ये तो ठीक है, वरिष्ठ मैं हूँ, आठ बार विधायक बना हूँ, चार बार मंत्री रहा हूँ, दो बार सोनिया गांधी की कृपा से अध्यक्ष भी रहा हूँ, लेकिन कांग्रेस पार्टी लोकतंत्र में विश्वास करती है। कांग्रेस पार्टी मुख्यमंत्री कभी डिक्लेयर नहीं करती। और कांग्रेस पार्टी जब ये चालीस पैंतालीस पचास विधायक चुन करके आएंगे, कांग्रेस पार्टी के दो ऑब्जर्वर आएंगे, वो लोगों की राय लेंगे, विधायकों की राय लेंगे, उस राय को जो है पार्टी हाईकमांड को कन्वे करेंगे, फिर पार्टी हाईकमांड फैसला करेगी किसको मुख्यमंत्री बनाना है। ये जो है हमारी पार्टी लोकतांत्रिक पार्टी है और भारतीय जनता पार्टी में तानाशाही है। जैसे आप जाते हैं उत्तराखंड में, धामी को मुख्यमंत्री डिक्लेयर किया कि ये ही अगला मुख्यमंत्री होगा, वो हार गया। सात सात बार के विधायक उनको नहीं बनाया, न विधायकों की राय ली, फिर उसी को मुख्यमंत्री बना दिया धामी को। इस तरह गुजरात में प्रधानमंत्री के अपने गृह प्रदेश में रूपानी जी प्रधान मुख्यमंत्री थे और उन्होंने बनाया था नरेंद्र मोदी ने। मोदी जी ने कहा कि इस्तीफा दो, सारा मंत्रिमंडल बाहर हो गया और नए मुख्यमंत्री और नए मंत्री बने। तो ये है तानाशाही और लोकतंत्र में फर्क। कांग्रेस पार्टी लोकतंत्र में विश्वास करती है।
सर आप आप मुख्यमंत्री की दौड़ में हैं।
मुख्यमंत्री के दौर में जो पहली बार विधायक बनता है वो भी होता है, दूसरी बार बनते वो भी होते हैं। मैं तो अब नौवीं बार विधानसभा में आऊँगा, तो पर मेरा हाईकमांड पर पूरा विश्वास है और जो कांग्रेस हाईकमांड श्रीमती सोनिया गांधी फैसला करेगी वो हमको सर माथे मंजूर है।
News desk, N1Live.